थेखो सेर बेंबर रेकोरडिंग ओन है ना टो गूर्ट इविनिंग फिर्स एकपर सबको ओके गूर से तो अलोफ यूद्ट अच्छा अच्छा फिनाश्याल मेनजबेंट पढ़ना है ना सर तो को थोड़ा दिकत फिर से होगा विकॉस को अल्मोंस अब जितना बोलूगा कि आप तो तो चुछ मेरे स्क्राम ऐसे कमरें विक्सेशकर यॅरी और रएबने दोड़ान अग्या है कि पेला कि निना दोत्क है एंधा विक्षिचन ढवेसं की ता02 बनार य determination तो आज क्या करेंगे कैपिटल बजेटिंग में आज कैपिटल बजेटिंग में स्पेशल डिसिशन सिच्वेशन में कुछ और इंपोर्टन पॉइंट में डिसक्स करना है तो चलो मैं आपको में जैसे हम लोग करते हैं उसी प्रोजेक्ट में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्या है स्पेशल डिसिशन सिच्वेशन में मतलब कुछ ऐसा चीज़ेंगे आज से फ़र एक्जांपल की आपके सामने दो तीन प्रोजेक्ट है आपके पास दो प्रोजेक्ट है आपको प्रोजेक्ट में अपना इवेस्टेंट करना चाहोगे लेकिन सवाल यहां कि कौन सा प्रोजेक्ट में पैसा इनुए बढ़िया रहेगा लेकिन एक प्रोजेक्ट है तीन साल का एक प्रोजेक्ट है पांट साल का तो इस केस में आप कौन सा प्रोजेक्ट तो चूज करोगे पांट साल वाला बहतर है कि तो उसका इडेंटिफिकेशन कैसे करोगे तो वही आज का कि आज हम लोग फाइंड आउट करना सिखेंगे कि इसमें प्रोजेक्ट का लाइफ डिस्पैरेटी होगा मत्तब प्रोजेक्ट का लाइफ अलग-अलग है ठीक है तो यह भी एंपीभी का यह थोड़ा का प्रोजेक्ट करने का इसे सिचुशन से राइफ में भी बहुत आएगा जब आप लोग ऐसे किसी कंपनी का फाइनशेल मेनजेर बनोगे न तो आपके सामने कंपनी करके बताओ बोलो कि कौन सांसा कौनसा इंवेस्टमेंट कंपनी के लिए बहतर होगा तो ऐसे फाइनेंस म साथ साथ फोरकस्ट भी करना है कैलकुलेट तो सिर्फ मैथमेटिस का बात है साथ में फोरकस्टिंग तो चलो सर सीखते हैं और फिर बाद में जब रियल लाइफ आएगा दिरे तिरे यूज करते करते सीख जाएंगे ओके सर इतना बोलोगे तो सीखना तो पड़ेगा अचा थी कहां आगा अर्यक्त करना सर्फ स्क्रीन चियर है की नहीं है के लाज है है कि कैसा दो है कि करुछ है तो कि झाल अच्छा तो हीडिंग करना सर्फ फैनांचियल एक इंग करने में दिक्कत जरूर होगा ठीक है प्रिविएस प्लास करने में सिरूर ठीन ही जरूर थोड़ा दिक्कत होगा इतना बोछ सकता हूं कि समझ में आएगा ठीक है तो फैनांस में फाइनंस का क्या है ना सेंपर बहुत ज्यादा कॉंसेप्शन को पहचानना मतब क्या बोलू सर आपको हाडल है में हाडल है कि कोशन को पहचानना तो मतलब कोशन तभी आप पहचान सकते हो जब उसको साथ आप लोग कर सकते हो लाइक रियल लाइफ में बिजनेस में कितना तरह का कॉंसेप्ट होता है उसके साथ भी आप लोगों को ना थोड़ा सही थोड़ा सही सही बड़ कनेक्ट होना पड़ेगा तो यह रहा कैपिटल बजेटिंग का आज का डिसिशन जिसमें हम लोग बात करने जारे सब्सक्राइब कर दिजिएगा पार्ट थ्री बोलके आपको बाद में आप देखना नोट के साथ कानेक्ट होगा कुछ पार्ट टू हुआ था और यह पार्ट थ्री है ठीक है अगर मैं नहीं करता है तो बाद में मैं देखूंगा लेकिन क कर ना चाहिए श् rating सिचिवेशन कि पेशल नहीं तो छोड़ ऊणमें置 Alter साफ लोग और हुए सी पॉइंट वाले हो कि दो करना फructures का पॉइंट वान तो ऊएसे बिटूइन बहुत इंड्रिस्टिंग तोड़ा सा पिसेंश रखो देखना बहुत इंट्रिस्टिंग बिहने स्मझ में आयगा चौइस बीटुटिंग को टोर शॉटीन इसकलिवेटिभ गणास्यप्रक्राइब जो हो मुचली एक्स्क्लुजी प्रोजेक्ट कि कि ले कि मसी एक को ले सकते हो इसडी MAN मतलब समझ रही हो नative कि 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 सी प्रोजेक्ट का लाइफ कम है कि सी प्रोजेक्ट का लाइफ जादा है आप लोग को बात 있을े कुछ श्माज भीया रहा है सवाल है जरीलाइब होने से पॉइ प्रॉब्लम नहीं कौन सा फिर्यक्ट में कि यह पर देखने के लिए टो आगे बढ़ेंगे तो चलो तो आगे बढ़ते हैं कि इंपी वी बैस्ट सम्स बैसिकली यह इन पीवी बैस्ट सम्स है और आप लोगों मैंने पहले भी बोला नेट प्रेजेंट जालो इसा अंडिस्पूटेड सेलेक्शन क्राइटेरिया ऑफ कैपिटल बजेटिंग किसी भी प्रोजेक्ट को चूज करने का एक कि आपको एक फाइनस के स्टूडेंट के नाते आप लोगों को अपने आपको एक फाइनस के स्टुडेंट के नाते आप आप लोग जानते हो कि आपको बहुत बड़ा क्या बोलो सब्जेक्ट है जो आपको बहुत इंप्रूब्मेंट देगा आपके फ्यूचर में थे इन पीपी बेस्ट समसे कंसेटर कंसेटर थी फॉल्लवेंग जो एक चीज़ मुझे बताओ कि यह रेड आप लोगों के लिए दिक्कत तो नहीं कर रहा है मैंने हाँ पर रेडिंक यूज कर रहा है को दिक्कत तो नहीं और आप लोगों झाल आष था थो निंद यहां ए नहीं हो रहा है वीजुड और एक्स्क्लूसीव प्रोजेक्ट दो प्रोजेक्ट करते हैं के बढ़िया से बनाएंगे मजा आएगा अच्छा प्रोजेक्ट लिखो ईयर्स इस प्रोजेक्ट ए अन्ड प्रोजेक्ट दी कि एक प्रोजेक्ट है और एक प्रोजेक्ट बी है तो दोनों का के ओर 15 यह जिरो वांदूं ट्रि प guid इन्वेस्ट्मेंट क्या रहा हो सर्थ प्रोजेक्ट यह में इनीशेल इन्वेस्ट्मेंट कर रहे हो आप 6060 फील्प सी सही है तो लिग दो रूपीज दिन लैक्स लेक्सिह सब pastor प्रोजिक्ट A Congressman छोकी सब्सक्राइब ने डीन सानल सब्सक्राइर कशी कर रहा है यह सब इंफ्लोज है इतना तो समझ आ गया होगा 400 300 500 प्रोजेक्ट इतना कई है सर प्रोजेक्ट थोड़ा बड़ा है थोड़ा सब बड़ा है यह 800 प्रोजेक्ट के लिए चल रहा है और लोग यह इस तरह से सब्सक्राइब इस तरह से तो आपका प्रोजेक्ट वी है ये पांट साल के लिए चल रहा है और जो प्रोजेक्ट यह उन तरह सोचो कि क्या आप ऐसे सोच सकते हो इस तरह से नहीं सोच सकते सब्सक्राइब करना पड़ेगा इसका तरीका थोड़ा अलग है इन पी भी करना है थोड़ा कुछ अलग को सब्सक्राइब कर लाइगा विक यहां पर लाइब डिस्पैरिटी तो के सी इकोल्स बोल दिया सर आपको के सी मतलब सरक्या है आप लोग जानते हो ना पड़िस के सिर्पी मुझे बताया इस अपने मार्केट जो अपने मार्केट से उठाया उसके लिए आपको 14 पर सिंग कि अधिक गर्वार्ट अबर्च है इस इस अधे झीए अगर सो ब्रूपिया मार्केट से उठाटे हो तो आपको कि कितना पड़ेगा हर्चा के साथ से 14 रूपिश तो मतलब के सी जादा रिटन तो आपको कमाना चाहिए अगर आपको बिसनेस में कुछ अच्छा गरना है त इतना तो आपको कमाना ही पड़ेगा, you have to earn this kind of, this amount to survive your business, अगर आप इतना income नहीं कर पाते हो, अगर इतना return अगर आप business से generate नहीं कर पाते हो, तो as a finance manager भी आप किसी काम के नहीं हो वे उस particular project के लिए, और आपके खुद के business के लिए भी आप on that particular case, थोड़ा सा मुश्किल में पड़ गए सर, बोल सकते हों किसे project, failure नहीं बोल सकते हैं, but project से आपको success नहीं मिला, ठीक है, तो case equals to 14% आपको पूछा जा रहा है, which project should be accepted, which project should be accepted, मतब इन में से कौन सा project आपको चूज करना चाहिए, project A या project B, question सबने लिख लिया, sir, आप लोगों ने project पुड़ा completely लिख लिया, बोलिएगा, sir, special decision situations में आपके सामने project ready है, अब इस project को solve करना पड़ेगा, sir, अब इस project को solve करना पड़ेगा, कि कौन सा project लेना चाहिए, वो भी special decision situations में देखना पड़ेगा, जिसमें life disparity है, एक project तीन साल का है, दुसरा project पांच साल का है, एक project तीन साल का ये देखो, project तीन साल में खतम, project भी पांच साल तक आपको inflow दे रहा है, इसका मतलब ये नहीं होता, sir, कि आपको project भी ही choose करना चाहिए, ऐसा कभी नहीं सोचना, तब तो एक मुर्ख इंसान और एक educated इंसान में कुछ तो फरक होना चाहिए, मतलब जो finance समझते हो और जो finance ना समझते हैं, फिर उन दोनों में क्या फरक रह जाएगा, तो वही फरक ढूंड़ना के लिए चलो सर चलते हैं फरक ढूंड़ते हैं, फरक ढूंड़े के लिए हम लोग निकल पड़े, okay, solution, since, since we have to choose, since we have to choose between, between two mutually exclusive है ना सर, between two mutually exclusive मतलब किसी एक को लेना चाहिए ना सर, mutually exclusive मतलब क्या, two mutually exclusive project मतलब कोई भी एक प्रोजेक्ट चूस कर सकते हैं, between two mutually exclusive project of unequal size, of unequal size मतलब दोनों प्रोजेक्ट का size equal नहीं है, इन दोनों में फरक क्या है, कोई मुझे बता सकते हो, प्रेक्टिकल और थ्योरी नहीं सर, मैं मान के चलता हूं कि दोनों ही प्रेक्टिकल अप्रोज या दोनों ही थिरोटिकल अप्रोज से चलता है, चलो मैं दो मिनिट के लिए मान लिया, अब बताओ कि क्या difference है, एक्सपीरियंस मिलता है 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 से अपको पता है सिलवस है आपके लिए फिलेस बनाए गया आपको एक डेडर दिया गया ठीक है हैucking किताबे हैं कही न कहीं यहीं से पूछेगा लेकिन लाइफ में जब कुछ पूछेगा चाहिए लाइफ में आप बिजनेसमैन बनते सो सपोस्पोस आप मुके शंसमानी कोल को सो low-end relief की उनived उनर को सोचो यह ताटा को सोच या फिर आप इंफोसीस हो तो रिलाइंस मुक्य शम्वानी इनफोसीस इनके भी लाइफ में एक्जाम आते हैं हर मेनिट में आते हैं हर सेकेंड बें आता है जो बात अभी रॉष्णी बोल रहा था कि जिन्दगी का एक्जाम का बात में कर रहा हूं यह सर्टें नहीं है यह मतब किस मोफ्मेंट में आपके सामने क्या सवाल होगा लाइफ के इसका कुई गैरिंटी नहीं है और आपके सामने हमेशा आपके पसंद का सवाल हो या फिर जो एक्जाम मतब जो आप प्रैक्टीस करके हो आपको वही पूछा जाए ऐसा जरूरी है क्या कि अंसर दिन्दगी में सवाल जो होता है कि आपको जो प्रैक्टिस किया हुआ हो पूछेगा यह फिर कुछ भी पूछ सकते हैं और बोलो ना सब्सक्राइब कुछ भी पूछ सकते हैं रिसेंटी इन्फोसिस ने बहुत बड़ा एक्जाम दिया आप लोगों को पता है इंडिया में आधर का टेक्नोलोजी है अधर का इन्फोसिस नहीं बनाया इन्फोसिस इसका और एक न्यूज आपको बताता हूं इन्फ इंफोसिस नहीं बनाया निलके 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 निन्फोसिस का को फांडर मेंबर है तो बेसिकली आप समझ रहे हैं कि आप कोई भी कंपणी चला सकते हो आप कोई भी बिजनेस चला सकते हो ड़सेंट मैटर बट आपके सामने कब कौन सब्सक्राइब किस तरह का कोश्चिंस हो जाए आपके सामने क्या प्रॉब्लम आप बोलो कि इन्फोसिस इतना बड़ा इटी कंपनी है बट इतना बड़ा प्रॉब्लम इसको मिला है कि पूरा भारत का इंकम टैक्स सौफ़एर उनको बनाने का रिस्पोंसिबिलिटीज दिया गया है लेकिन प्रॉब्लम होगा तो शॉट आउट भी करना होगा ऐसा नहीं कि हम लोग तो बेस्ट है तो हमसे प्रॉब्लम नहीं हो सकता यह कस्टमर का प्रॉब्लम है क्या यूजर का प्रॉब्लम है बोलेगा क्या कि बोलो ना कि असर इंफोसिस उसको ठीक करने का कोशिश करेगा क्या लगता है तो आपका माइन सेट अपी सर वैसा ही होना चीए में मोटो मैं वहीं आपको बोल रहा हूं कि हमेशा आपको एकदम जाना पहचाना सब कुछ मिलेगा ऐसा जिन्देगी में कभी नहीं हो सकता थिक है तो प्लीज सब्सक्राइब को ऐसा बनाओ ठीक है एक कॉमन कॉमन का जो सब्सक्राइब कॉमन कॉंसेट से बाहर निकलो सर यह जो डबा मार का एडुकेशन सिस्टेम हमारे देश में चल रहा है ना इससे बाहर निकल जाओ सर ठीक है आपकी एक्जाम की साब से प्रिपर करो उसमें कोई प्रॉब्लिम नहीं है एक सिस्टेम है सिनारियो है आपको को शक्राइब से चलना चाहिए यह हमेशा में नहीं मिल रहा है को मनें मिल रहा है में ऑद चेला दूड़कां के साथ चला जा रहा है यह एच्छा बात नहीं है सर इसमें आप शार का नहीं पार कर दो बाट लाइफ में आपको बहुत प्रोब्लेम झेलना होगा ओके इस डूंड़ो कॉमन मद ढूंड़ो सेंस वी हाब टूज बीटून टू मुच्वली एक्स्क्लोसीव प्रोजेक्स ऑफ आन इकोल साइस टीक है हम लोगों ने दो ऐसा अन इकोल साइस का प्रोजेक्ट मिला वी विल कैलकुलेट वी विल कैलकुलेट इनफोसिस ने और भी उपार बहुत बड़ा काम किया जैसे आप लोग को विल्वेश्टेम के बारे में कोई आइडिया है आप लोगों कि यह बस मैं ऐसे बोल रहा हूं इन फोसीस का बात हो रहा तो इसके बोला कोर बैंकिंग सिस्टेम कीम एक आप जानते हो आप लोगो बै अब pada स्पोस्था इन्डिया में आपका अकाउट है और मेरा अगॉंट है जैसे कि जोती की साथ बात चल जो सब्सक्राइब नां है था सुर्ण एब जोती का सब्सक्राइब में है में अब जोती को मुझे कुछ प्रवन आइं तो वे हो जाला तो चेक हो जाता है किसी भी का चेक किसी भी पैंक के साथ कर लेता है ना तो आर्वीर पास एक ऐसा सौफटार है घलते हैं जो सौफटार रहें तो पुरा भारत का banking system को एक one unique control system से भी चलाया जाता है जिसको core banking system बोलते हैं और उस core banking system के कारण ही कि आपका account किसी भी bank में हो आप किसी भी bank के साथ transaction easily कर लेते हो ठीक है यह सुनने में आज के rate में बड़ा असान लगता है बड़ जब यह problem मतलब यह core banking system का technology इसने बिल्ड नहीं किया था तब यह बहुत बड़ा problem में बहुत बड़ा revolution है जिसका भी किरदार किसको जाता है इसको credit बहुत बड़ा बड़ा प्रोजेक्ट इस तरह का इंफोसिस कर किया है ठीक है तो यह कुछ अच्छा बात याद आया तो मैं आपको बोला ठीक है चलो कोशन सॉल्फ करते हैं तो सेंस्ट वी आपकोलेट क्या करेंगे हम लोगों को एक concept calculate करना पड़ेगा क्या concept है इसका नाम है सर एनुवल इक्विवेलेंट बेनिफिट कि बात को समझ में आ रहा है ऐनुवल इक्विवेलेंट बेनिफिट मतब आपके पास दो बिजनेस है जो दोनों प्रोजेक्ट अलग-अलग लाइफ तो अगर दोनों प्रोजेक्ट का लाइफ अलग है तो आप आप लिस्ट जब इनको बीच में किसी एक को आपको चूस कर इसमें आपको एकुल बैफिट मिल जाए यह जोडने के लिए आपको क्या करना होगा आपको एक फॉर्मूला शॉमजना पड़ेगा क्या है सर formula बताओ तो सर सर फॉर्मूला रटने का नहीं सर फॉर्मूला समझने का है और फिर बाद में रट लीजियेगा पहले समझियेगा फिर रटेगा ठीक है नेट प्रेसेंड वैलू जो होगा इसको डिवाइड कीजियेगा प्रेजेंड वैलू ऐनिमिटी फैक्टर से यह मैंने आपको पहले भी सिखाया present value annuity factor के बारे में मैं लोगों को आपको पहले भी सिखाया तो एंपी डिवाइड वाई present value annuity factor bracket में के सी कॉमा एन मतलब कितना साल के लिए है मतलब how many years in means number of years केसी means cost of capital यह present value annuity factor का हिसाब तो मुझे आप लोगों को पहले भी सिखा हुआ है फिर से अगर किसी को याद नहीं है तो आज रिकॉल हो जाएगा यह आपको calculate करना पड़ेगा अपट यहां तक पहुंचने के लिए जो equivalent benefit एक साल का यह एक्वीवालेंट benefit एन्युवालेंट वेनेफित या ए फिक जो है इसको पहले आम लोगों को calculate करना है एन्युवालेंट कोस्त एन्युवालेंट विएन्ट बेनिस तो चलो सर इस particular questions को solve करते हैं इजी कोशिन है पट आपको समझ के करना है ठीक है सर प्रोजेक्ट एप्रोजेक्ट एक को पहले करते हैं मैं प्रोजेक्ट एक करता हूं फिर आप लोग खुद से प्रोजेक्ट भी कीजिएगा हां सर करोगे ना इस नेट कैश फ्लो एंड प्रेजेंड वैलू एड़ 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 आफ 14 परसेंट जब अलग से कुछ प्रेजेंट वैलू बोला नहीं है तो केसी को आपको क्या करना है तो चलो सर कनवाट करते हैं जिरो वान तू थी कितना सल का सब्सक्राइब प्रोजेक्ट एड़ प्रोजेक्ट एड़ पर हाव मेनी यर्स हां सर पोलो ना शीयर्स तर वेरी गुड तो 600 लाग आपने फॉर्स में दिया इस यूर इनिशल इन्वेस्टमे दिस 14 पर सेंट में आपको सारे के सारे वैलु को फाइंड आउट करना है इसका तो सेमी रहेगा जस्ट फाइंड आउट की 400 का एक साल बाद आपको 400 लाग मिल रहा है जस्ट फाइंड आउट कि इसका आज का वैलू कितना है 400 लाग जो आपको एक साल बाद मिल रहा है यूर इंफ्लो यूर प्रोजेक्ट इंफ्लो वानियर लेटर इस फोरेंड़ लेक्ट मार्केट में इंफ्लेशन है आपके लिए 14 परसेंट देन जस्ट फाइंड आउट दियो दन वाट इस दी अक्चुल वैलू 400 लाग वानियर लेटर का आज का वैलू ढूड़ना है सर आपको कर लोगे 300 लाग का वैलूइशन टू यर्स बाद आपको इंफ्लो होगा जस्ट फाइंड का हां बोलो सर थी फिफिटी पॉइंट एट सेवं थी फिफिटी पॉइंट एट सेवन यह 400 लाग एक साल बाद मिल इसका आज का फालू है त्री फिफिटी पॉइंट एट सेवन वेरी गूड सा जिनको समझ भी नहीं आए मैं एक बर जरूर दिखाऊंगा इसका भी बोल दे प्रश्ने फॉइंट पॉइंट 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 फॉर वेरी गूड सर और बागी लोग भी बोलो सऑ फाइफंट्ड ऐस्क्यवड 630.49 पहले उगल्ड को समझ नहीं आया लो आध में वार क्लिलेटर हाथ में लोॡ़ इस काल्कूलेटर में आपको बताता हूं क्या करना हुआ आपको find करना है कि 14 पसेंट आपका market में inflation है तो आपको 14 पसेंट में ही calculation करना होगा मतलब मार्केट में महंगाई 14 पसेंट तो जो 400 लाग आपको एक साल बात दिख़ रहा है 40000 लैक वान इयर लैटर 400,001 year later, इसका मतलब क्या है, यह market में 14% का inflation है, इसका मतलब यह है, कि if you invest 1 rupee today, rupees 1 today, लेकिन inflation is 14% every year, निनी रूपीज 1 का valuation after 1 year कितना होगा, rupees 1 का valuation after 1 year कितना होगा, valuation after 1 year, that is the point of understanding, 1 rupia का value, एक साल बात 14% में कितना होता है, if you find that, then 400,00,000,000 भी आपको find out हो जाएगा, बात कुछ समझ में आया कि निया है, अब लोग तो समझते हो, इन्फलेशन का problem क्या है, महेंगाई का problem क्या है, यहां पर बात महंगाई का नहीं है आपको तो इतना उठाना ही पड़ेगा वह तो आपने लून लिया ना और लोन के लिए तो आपको 14% खर्चा करना ही पड़ रहा है तो आपको अगर बिजनेस को सर्भाइव करना है वह 14% आपके लिए महंगाई है क्या यह बोलना गलत इस और नो सर बोलो लॉजिक क्लियर है की नहीं है पहले तो यह बता दीजिए हां सर बोलो ना कॉंसेप्ट समझ में आया कि 14% रेट में क्यों करना पड़ रहा है तो क्या करेंगे कैल्कुलेटर में 14 divided by 100 कितना आता है 014 प्लस कर दीजिएगा 1 तो कितना आएगा 1.14 अब इ साथ है कल में जाओगे तो फिर कंपाउंड करना पड़ेगा बाद में जब situation आएगा मैं कंपाउंड भी बता दूंगा लेकिन इस केस में आपको discount करना है तो इंटू करोगे की डिवाइड करोगे इंटू करें की डिवाइड करेंगे तो जस्ट काल्कुलेटर में दो बार करने के लिए बोल रहे हैं अच्छा अब मुझे इकवल देना है एक बार इकवल दे काल्कुलेटर में जस्ट प्रवाइड वान इकवल आपको एक वैलूइशन मिला सर इस वाट सर यह आपका प्रेजेंट वालू अनुटी फैक्टर है प्रेजेंट वालू इंट्रेस्ट इसको क्या कर दोगे सर इस पॉइंट एट सेवन नाइन जो भी आया इसको इन्टू कर दो 400 के साथ कि इतना आया 350.88 आ रहा है सर कि पॉइंट पॉइंट सेवें और एट आया बोलो कि जो लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कोई किसी को डाउट है कोई इस पॉइंट में अरे सर हाना कुछ तो बोलो मुझे भी थोड़ा मॉटिवेशन मिल जाता है कि रिशाब क्लियर हो रहा है ओके तो सिमिलर पॉइंट में आप 300 कभी कैल्कुलेट कर सकते हो ना सी में आप 300 कभी कैल्कुलेट कर लो ठीक है कैल्कुलेटर में जाओ पॉटीं डिवेड़ वाई अंड्रेड ठीक है डिवेड़ डिवेड प्लस वान पहले करना चाहिए था सौरी पॉइंट वान फॉर प्लस वान वान पॉइंट वान फॉर ठीक है वान पॉइंट वान पॉइंट वान पॉइंट वान पॉइंट वान लिखत लok एक ली टिर क्यों रहा है यह आपका जा इसकों बोलते हैं प्रेजंट हैं इंट्रेस्ट इसकाउंट फैक्टर लिए अंट्रेसक्ट इसक्वे कटन आएगह इसको इंटंट कर दो तो सर किसके साथ 300 के साथ ट्रियों कर सोत बोला था तो तू थर्टी पॉइंट फॉर आएगा आया ना सर अया कि नहीं आया था अगर आ गया तो फिर और पांसों का नहीं दिखाऊंगा आगया ना 500 का करके बता आया कि नहीं आया 337.49 तो फिर से जस्केलकुलेटर में जा बान फॉर लिक कैलकुलेट करो डिवाइड मारो दो बार फिर एक बार इकुवल दो बार इकुवल तीन बार इकुवल फिकोस तीन साल के लिए है तो यह आपका थर्ड यह का डिसकाउंट फैक्टर जो भी आएगा इसको इंटू कर तो पांसो के साथ ठीक है देखो त्री थर्टी सेवेंट पॉर एट फाइफ यह था ना सर जो भी आया इन तीनों को टोटल करो जो इन फ्लो का प्रिजेंट भालू है ठीक है इसका मतलब जो एक साल बाद आपको 400 लाग शो कर रहा था वह एक्चुल में आपके लिए 350 लैक के लिए पुश्यन पॉक्षर को देना पड़ेगा यह आपके लिए अब इन तीनों को टोटल करो और 600 के माइनस करो इन तीनों को टोटल करके 600 से माइनस करके बताओ 919.2 इन तीनों को टोटल करने से हैं टोटल कोड़ माइनस कोड़ आई टोटल करेके माइनस करेगा तो 919.2 319.2 319.21 हां दो घर लेलो 319.21 इन तीनों को टोटल करो inflow को टोटल करो और आउट फ्लोगो लेस करो सर इन फ्लोगो टोटल करो और आउट फ्लोगो लेस कर वही एन फीवी का फॉर्मुला है प्रेजन वालू आफ कैश इन फ्लोग माइनस इनिशियल इन्वेस्टमेंट यहीं होता है फॉर्मुला जो लोग भूल गए यह याद दिला दिये तो 309.21 ठ ठीक है अब यह 319.21 तो एंपी भी आ गया यह इससे समझ आता है कि प्रोजेक्ट लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए नहीं सर इससे समझ में नहीं आएगा इसके लिए आपको क्या करना होगा आपको पीवी एएफ है मटार्ट है 14 पर संडेक्ट में थ那么 carry खर्ना थे करें में ru 3 से लिए प्रूर्च गरो 14 पर संडेंत पीजय ते Oliver धियुचर करने तीम साहरा के लिए कम एडिए यह कल्कुलिए यह क्रूट्षाल n elasnaire एर्ग यहल्पैंट करके बता सकते हो is 15धी आ 14 divided by 100 2.1 कितना सर 2.3212.3216 आएगा चार ले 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 2.321 जिनका जिनका हुआ है बताओ सर मोसुमी ने कर लिया और किसने कर लिया मोसुमी डण बाकी इंका नहीं होगा मैं दिखाऊंगा लेकिन मुझे बताओ सर्थ थोड़ा सा प्रेंट को और फिर आपको क्या करना है दालना के बार एक फिर लोग नहीं सिखे या फिर भूल गया ठीक है जो लोग обыч नहीं सिखा या फिर भूल गया मतलब क्या होता है जिसमें आपका हिसाब क्या होगा कोई फॉर्मूला मत रटो यह कुछ प्रैक्टिस करने से या जाएगा अध्युक्तिक्राइब है अपने उठाओ और मेमरी को रिकॉल करो किसी का जीटी है किसी का जीटी वाला कलकुलेटर है तो जस्टिक करके इक वार करके जीटी दो तो भी आ जाएगा मेरे यहां पर जीटी दीक नहीं रहा है इसलिए मैं में एम प्लस किया फिर से और एकबर क फिर जो आया वेमरी को रिकॉल करो देखो कि देखो तो सब्सक्राइब अगर किसी को कोई डाउट है अभी भी पूछ लो सरकी यह प्रेजेंट भैलो अनुटी फैक्टर काल्कुलिशन कर पाया कि नहीं पाया एनिवाना वेनी डाउट प्लीज आस्क में कि सर्य ये वाला को मतब कनेक्शन नहीं हो रहा है बोलो सर प्रेतमा जोती जोती को प्रॉल्लम नहीं होना चाहिए प्रीताम रिशाब बोलो सर अनूज कि अनुट समझ में आया बोल कि करने का कर रहा हूं करने का करने का करना पड़ेगा प्रेजेंट वालु अनुट का मतलब क्या होता है कि सीरीज ऑफ इकॉल पीरीटिकल अमांट्स ठीक है लेकिन यहां पर अभी अनुटी जरूरी नहीं है क्यों करना बढ़ रहा है कि आपको तीन साल में टोटल क्या वह एक्ट्री सीखाऊंगा आप लोगों नहीं किया तो तो आपको और क्लारीटि आ जाएगा पर करेंटी बस फैक्टर को यूज करना है क्या करना है वान पॉइंट वान फॉर दो बार डिवाइड लगा दो फिर इम प्लस पहले एक्वल देखे जो भालू आएगा उसको एम प्लस करना एक सेख़ यूज को फॉइंट वान फॉर थिंक है इकुल एम प्लस फिर एकुवल एम प्लस दो बार और एकुवल एम प्लस तीन बार ठीक है जो आया लेको एमर्य मतलब क्या है अटिक हुआ है क्या कालकुलेटर है किति तुम है कि यहनों नार्मल वाले में भी तो आ जाएगा जाएगा मर्स होगा यह क्यों नहीं जीटी है क्या जीटी डीगेशल अब कर दो संहें को स्टैन लोगिं यह वह साइन को से इन फेड़काइब पर पाइज और है साइन कंपटर होता है तब तुम ऐसे निकाल निकल सकते हो वह 2D power 3 करके निकल जाएगा 1.141 ओ। यूज करने में नहीं देगा सर आपको कमस्यल वाला करना करना है तिक आपको कॉमर्षियल equal n plus 2 bar equal n plus 3 bar तो चितना बार आपका पावर होगा उतना बार करना है और फिर लास्ट में आपको रिकॉल करना है ठीक है इस क्या हो रहा है मेरा बार एक सेटाइब कुछ गरबड हो गया है यहां पर एक सेकंड रुक हो को से मुणने कुछ गरबड किया च्या 1.14 तो बार और टीन बार रिंग क्या हो रहा है एक सेकंट किया को डित्सकुराइब पर इसलिए हो रहा है यह आप लोग के साथ हो सकता है मेरी में कुछ रह जाएगा तो दिककत हो चाहेगा में मरी को क्लियर करना चाहिए एक बारिक टिक है ये एल्पलेस करो फिर ऐस्करोब फिर हैं पर दीक रहा है में यहां पर शो कर रहा है तो और यह आपको डिख जाएगा यह आपका तो वही क्यालकूलेशन कर रहे हैं पीभी एए वैसे एक टाइम में मनी का चाप्टर होता है उसके अंदर डिटेल्स में सिखा जाता है लेकिन करेंटली डिटेल्स जरूरी नहीं है जस्ट पीभी एएफ और पीभी आईएफ यह दोनों बस आप लोगों को फोड़ा समय करात कराते ही सिखा देता हूं अब लोग थोड़ा इसको याद रखिएगा बहुत भाइटल कॉंसेप्ट है सर यह पीभी एफ पिछा नहीं छोड़ेगा पीभी एफ और पीभी आईएफ ठीक है तो 2.3216 डेरफोर एनुवल एक्विवालेंट अच्छली इसका ना फॉर्मूल दिवाइट ही दिवाइडंवाई फीवाइड पीवी और फीबी ए रख यह और यह छला गया है के एन पीवी डिवाइड वieur फीग्ने की थे रहा है है कि के डियुकोन का मर्मा फिक्वर्स अब लोगो समझ तो आ रहा है ना इस अब लोगो समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है कि इस इन भी कितना हो गया 319.21 divided by divided by 2.3216 कितना आ रहे मुसुमी बोल 130.137.4 मैं 137.4 लाक यह 137.4 लाक वा आपका एक साल का aq वेलेंट प्रजेक्ट एका अब सिमिलर अब लोग प्रोजेक्ट भी निकाल लोगे करके बताओं मुझे अब सेंप्रोसेस यूस करना है प्रोजेक्ट बीके लिए सेंब तुसें प्रोसेस त्राइब करो सेंप्रोसेस होगा एपरिताम बोल प्रिताम का आवाज नहीं है विए काल्कुलेशन इस इस अधिए कर दो बेक्राउंड नौइज है में मूट करो लो सर प्रिंट प्रिंट इसके लिए आपको क्या गरना होगा इससे आपको पॉइंट वान फूर आएगा इसका मतलब यह है कि एक टाका डालो तो पॉइंट वान फूर फॉर्टीन पैसा आपको रिटन में मिलेगा यह तो बात समझ में आ गया इसको प्लास वान करने का मतलब है कि जब आपको रिटन दिया जाएगा तब सिर्फ फॉर्टीन पैसा नहीं मिलेगा बदले में एक टाका का जो प्रिंसिपल अमाउंट है जिसको हम लोग सूद और असल बोलते हैं ना क्या बोलते हो इसको सूद बोलते हैं और इसको क्या पूलते हैं में लुक्त बेंगॉलिय असल बोलते हैं आप लोग क्या बोलते हैं इसको असल थिक का मुझे लिग के बताओ मैं समझ नहीं पा रहा हूं अचा ठीक है को बात में आपको समझ वाया यह कापी है तो प्रिंसिपल प्लास इंट्रेस्ट एक टाका 14 पैसा अब यहां पर क्या कर रहे हो सिर्फ डिसकाउंट ने कर रहे हो आप उसका अनुटी फैक्टर कर रहे हो तीन साल के लिए तो 1.14 क्यालकुलोटर में लिखो और फिर आप दो बर डिवाइड लगाओ डिवाइड दो बर करने के पीछे यह रिजन होता है क्योंकि आप डिसकाउंट फैक्टर निकाल रहे हो और दो बर इसलिए कहीं बार ऐसे होते हैं कि डिवाइड देने से कालकुलोटर डिवाइड लेता नहीं है तो इसलिए दो बार करके उसको यह याद दिलाना भाई मुझे डिवाइड करना है इसलिए दो क्यों अगर तीन भी यूज़ कर लोगे फरक नहीं पड़ता तो मैं तो लिखाने के टाइम पर पस इतना बोलता हूं कि 1.14 टाइप कर समय से पावर में कितना है तका वॉर मतलब कितना साल के लिया आप किल्कुलियोसिन कर रहे हो कितना साल के लिasına काण स्वार तीन साल ना सबस्क्राइब चलकूलीशन है उतना साल का आपको बस पीवी एफ कालकुलेट करना है तो यह तीन साल का है अगर यह 5 होता तो इकोलिम प्लास 5 वार होता दस होता तो इकोलिम प्लास 10 बार होता बस चॉहीं कर इसका 216.72 वेरी गुड सब्सक्राइब जिसका 216.72 आया आम वेरी हापी विद यह एंसर ओके प्रियोतमा बोल समझ माया यह लिखके रख ले इस तरह से पीव ए इस तरह से पीव ए कलकुलेशन होगा बाद में ना अनुवीटी का क्लास करांगा तब तुझे इसका कॉंसेट होगा तब और थोड़ा आगी मुझे आगे इसको क्यों सॉरी सर यह मुझे रपकर ना चाहिए यह यहां से जिनने डाउट है वो लोग दिसका नेखते थे के इस तरह से हो गा अजा प्रोजेक्ट बी करो सव प्रोजेक्ट भी मोसुमीजा हो गया है यह वरी गुड मुसुमी सरट अंसर क्या है भी अंसर क्या है मुसुमी कितना भोला तू 216.7 216.7 तो यह प्रोजेक्ट बीका चो गया वेरी गुड सा वेरी एपी सा एर्स करो सर बाकी लोग भी करो मैं कर रहा हूं यह एंसी एफ और प्रिजन वैलू एड़रेट ओट आप एंपर सेम इसे मी तो है जिरो यहां पर बस क्या है नंबर अब यह थोड़ा जादा है वा स Guard 12345», 500 तो रहा है यह कितना है सर्पाइबंडेट कर रिटन दे रहा है सेक़ंड येर में 400 लग6 Karl High रहा है फोर्ट यह में एगें 400 लैक और फिप्ट यह में 300 लैक ओके यह ना सर 300 लाक का रिटन मिल रहा है बहुत बढ़ी हां और से प्रिजन भालो इसका तो 800 रह जाएगा यह तो आउट फ्लो है फांसो का एक साल बात 500 है 14 परसें डेट में कैलकुलेट करके बताव सर वांसो का 500 एक साल बात विलेगा उसका आज का प्रेजन भालू 14 परसंट रेट में क्या करेंगे तूमुझे बता कि 14 डिवाड़ेड वाई अंड्रेड ना गोल प्रोसेस तो बदा सकता है प्लास वां अच्छे समझ नहीं आ रहा है सब्सक्राइब क्यों अच्छी से कंशने नहीं कर बारहा है क्यों अरे सर बोलूंगा बात पर अच्छा ठीक है ठीक है कोई बात है हां बोल और सकती्ट टुवां शिक्स पांट सेवं टुवां तो टून सिक्स पांट सेवं टू को एकूल मारो इसका मतलब यह होता है कि जो वान रुपीज के हिसाब से अगर आप सोचते हो कि रुपीज वान का जो आज का वैलू है या फिर सव महेंगाय लिए या फिर सबलागी है इसका मतलब है कि एक टनका एक साल बात का वैलू हो रहा है एटी एट पैसा अप्रॉक्स ठीक है यह हुआ इसका मतलब अब इसके हिसाफ से आपको बस आप बताओ इंटु फाइव एंड़ेड कर दो आप और थर्टी एट पॉइंट फाइब नाइन पॉर थर्टी एट पॉइंट फाइब ना मेरा कि बोल सर्थोड़ा हेल्प कर दे मुझे कि अच्छा किन के सब्सक्राइब तर्ट सेवेंट सब्सक्राइब नाएगा तर्ट का कितना जाएंगा नाइन एग्सका इसका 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 इस 36.83 और इसका 155.81 वेरी गुड़ सब्सक्राइब कर देता हूं इसको टोटल करके यह नेगेटिव को माइनस कर दो ठीक है यह जितना पॉजिटिव वैलू है पॉजिटिव को प्लास करो और फिर इसको माइनस कर दो बोलो सर कितना हुआ 744.01 ऑब आपको क्या करना पड़ेगा सर अब आपको करना है और प्रेजन वालु अनुटी फैक्टर फॉर्टीन परसें रेट में आपको 5 साल के लिए करना पड़ेगा थीक है पांच साल के लिए करना पड़ेगा जिन्वों का प्रिवियस क्लासेस में न मैं प्रिवी एप बहुत करवाया सर इसलिए दिक्कत हो रहा है थोड़ा अनुज को त्री पॉइंट कितना होगा से बताओगे मुझे फॉर्टीन पसेंट के फॉर्टीन पसेंट में डिवाइड बाई अंड्रेड ठीक है प्लास वन वन पॉइंट वान फॉर काल्कुलाटर में डिवाइड मारो दो बार फिर इक्वल एंप्लास एक बार दो बार तीन बार चार बार पांच बार ठीक है जो भी आया रिकॉल करना पड़ेगा थ्री पॉइंट four three three zero अगया चर्तृइभ verac's it आफ वाशंबिस फीर इक्वज बार प्ल्ह Muito एम प्लास टीक है सिरुब एम प्लास नहीं एक्वाल एम प्लैस का खेल क्या है जितना बार इकवल पहला इकॉफब एम प्लास एक काउंट होगा फिर दो बार करो फिर दो बार कांट फिर तीन बार करोगे तीन बार कॉंट्टिंग करके रहेने कि कितना तो wannief घना किस सतरी होता है वो िक city क्लिए जो आप एक्विवालेंट युनीट कितना अरा है सर 274 001 एप्वेंट सेटींट था बॉल्सें। Chapter 744 लग जो मुझे मिज़े मिल रहा है कि कर साथ 344 लाक50可以 लग उसको अगर मैं एकसाल में कमट करूं अगर इसको एक साल मैं को तो मेरा हिसाब कितना हो रहा है आप समझ रहे है Sugnet 216.7 two लैक पॉलो स्री कोछ बाद समझ में आया की नहीं प्रोजेक्ट भी किया प्रोजेक्ट भी किया हम लोगों ने प्रोजेक्ट भी किया और हम लोगों ने प्रोजेक्ट भी किया किसका कितना अमांट वा प्रोजेक्ट बी का हुआ तुनदिट सिस्टीन और प्रोजेक्ट गर 207 एक साल की हुसाब से एक साल में कॉन से उशेक्स में बेनिफिट आपको दे रहा है क्या करना जी एप्रोजेक्ट टेना चाहिए की प्रोजेक्ट फिलते लेन चाहिए प्रोजेक्ट आपको ज्यादा बेनिफिट देगा वही लेना चाहिए यही आपका फाइनेंशियल एडवाइजरी है सेंस प्रोजेक्ट बी ऐस अहायर एनुवल एक्विवेलेंट बेनिफिट जो प्रोजेक्ट आपको ज्यादा बेनिफिट देगा इट शुट भी एक्सेप्टेट इसलिए इसको चूज करना चाहिए ठीक है सर बोलो समझ आया की नहीं आया स्पेशल डिसिशन सिचुएशन स्पेशल डिसिशन सिचुएशन समझ में आया जिन लोगों को प्रोब्लेम हो रहा है उनको मैं पस एक बार इतना बोलूंगा कि आप लोगों को मैं टाइम बलू अब मनी का फिट से एक बार क्लास बताऊंगा अब उसको थोड़ा सा कीजिएगा ठीक ठाक से तो प्रोड़ क्लियर हो जाएगा अभी जितना मैं बता रहा हूं मैं तो दिखाई रहा हूं किस तरह से सॉल्व करना चाहिए बाद में कॉंसेप्ट वाइस अगर आपको प्रोब्लम जो है वह शॉट आउट हो जाएगा जिनको वहां पर प्रोब्लम है बाकी अगर टाइम बलू मनी को मै चेट बढ़ा बताईएगा को यहां तक रियर है सर बोलो कि रिया प्रिती बोलो सर असे ऑच्छिना ऑपर परचिना ओके आंसर करो सर तो समझ में आएगा कि आप लोग पाडिसिपेशन कर रहें प्रितॉम का जवाब एक तम निमिले प्रितम प्रिताम अंब रिशव रिश कि अलो रिशाब का आवाज मिलना बहुत मुश्किल हो जाता है कि चलो दूसरे एक्जामपल करते हैं कि एक्जामपल टू चलो सब एनदर कॉंस एक अनदर कॉंसेप्शल एरिया दूसरा मतलब सिमिलर टाइप से थोड़ा अलग है कंसीडर कि कंसीडर तू मुच्वली एक्स्क्लूजीव प्लांट्स तू मुच्वली एक्स्क्लूजीव प्लांट्स ठीक है विट लाइफ डिस्पैरिटी विट लाइफ डिस्पैरिटी दोनों का लाइफ अलग है ठीक है थोड़ा सा अलग कॉंसेट में करेंगे सर्थ देखना एक हम लोगों ने जो कॉंसेट अभी यूज किया यह वी एक तरीका है प्रोजेक्ट चूज करने का अगर अलग लाइफ डिस्परिटी हो तो इसको बात का रहता है प्लांट समझते हो सर मतलब प्लांट एंड मिशिनरी का प्लांट एंड अधो तैना उसको बोलते हैं प्लांट प् प्लांट का ठीक है अब प्लांट का लाइफ तो अलग है लेकिन इसको किस तरह से चूज करेगा यह प्लांट प्लांट मतलब प्रोजेक्ट के जिगावें प्लांट यूज करो प्लांट एंड प्लांट बी आपके पास दो प्लांट है ठीक है एक प्लांट एह है और एक प निया आपको इसको हम लुग इसको चलिए क्या करेंगे application कास्ट थोड़ा सा कॉस्टिंग वाला फिलिंग आजायगा जो लोग कोस्टिंग का क्लास करते हूं मैं आप लोग को को कि अच्छा सर यह हम लोग फाननस में कॉस्ट भी करेंगे सब कनेक्टेट पिपर से क्या करता है बिजनेस में कोई डिजिशन लेने का पहले का बार और कॉस्टिंग जब मैनुफक्टरिंग एंटिटी के अंदर काम चलता है उस टाइम पे उसका काल्कुलेशन करना पड़ता कि क्या दांबे प्रोजेक्ट का कॉस्ट आएगा ठीक है तो फाइनस कॉस्ट बहु है 40,00,000,000,000,000 एません this पास और थी यांदर में आपके पास अरहा है 60,00,000,000,000 पर दो जो मेशीन आपने हना तो 3,00,800,000,000 आपने आउट looch की आदसके यह 1 यर ना मतलब मतलब है 40 यह नहीं है यह सिर्ड नहीं में आपका मेशिन का वालू फॉक्त एक तरह से अगर देखा जाए ठीक है 300 लाग में 40 लाग चला गया सेकेंड य साट लाग चला गया जो रहा है कि थर्ड यर में नंबब़ी लग चलाग गया ठिक है now यह आई आपड़ेटिंग कॉस्ट अब ऐसे बोल सकते हो इसको बोला कि अनौल आपड़ेटिंग कॉस्ट के थ準자 रहा है 90,000,000,000 and then last video. What are you talking about? Salvaged value Salvaged value ङुए सबुआ सकते हैं तुल लास्ट में जो amount बचता है ना उसको salvage भोलते हैं असर बोलौ क्रैब सबुबर ऑब बेरी गोड मतलब जो एसेड मेरे पास है उसको करेंट में मार्केट में सेल किया जाए जो वालु मिलेगा जैट इस कौड सेलवेज वैलु और स्क्रैप वैलु जिसका वैल्यूशन आपको देखे रखा है ट्विंटी लैक्ट ठीक है यह चार साल के बाद का हिसाब थीक है यह तीन साल के बाद बो सकते हो प्लाइंट बीक हिसाब क कुछ ऐसा हो जाएगा सर 300 लैक आपका यहां पर भी आप इनवेस्ट कर रहे हो में साली 300 नहीं 350 करते को कि इतना कर दिया 350 कर दो फर्स्ट यर में आपका 30 लैका कॉस्ट जा रहा है सेकेंड डियर में 50 लैका थर्ड यर में 80 लैका और फॉर्ट यर में 100 लैक का कुछ इस तरह से हिसाब हो रहा है सब्सक्राइब को बोल कि दिया सिर्फ कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है वह 12 परसेंट का यह भी आपको गिवन कर दिया ठीक है नाओ आपको काल्कुलेट करना है कि कौन सा प्लांट आपको चूज करना चाहिए आपको समझ में आ रहे है कोश्यन कुछ समझ में आया कोशें कुछ समय में तू मुचिश एक्स्क्लूसी प्लांट में एक बिजनेस इंवेश्ट करेगा लाइफ डिस पेडिटी है दोनों प्रोजेट का एक दिन साल में खतं हो रहा है और दोनों का सेलबष भैलू भी समझ मे रहा है लेकिन किस प्रोजेक्ट में इंवेस्ट करना बहतर होगा यह कैसे डिसाइड करेगा फाइनस बैनेजर कि बात कुछ बढ़ रहा है नसर कि वह क्या करना है यह समझ में आ रही कि नहीं पहले हैं जबाब नहीं ढूंड़रा रहां मैं कि सवाल के बाएद पीछे पढ़ रहा हूं सर्कि क्या सवाल समझ में यह तो अगर आपको सवाल समझ में कि कौन सा प्लांड में इन्वेस्ट्मेंट करना चाहिए उसी को ढूंडने के लिए हम लोगों को आगे काम को बढ़ाना पड़ेगा चलो सर काम को आगे बढ़ाते हैं अच्छा इधर हो जाएगा जगा है चलो कि क्या करना चाहिए इसका कि क्या करेंगे सेंज लिखो सर समझ में आ जाएगा सेंज कि आप चूज़ वी हाब तो चूज़ शूज तो की सिन्स वी अप टो चूज़ लेना है दोनों को नहीं ले सकते हैं एंच्ट्री एक्सक्लूज़ वाइं तो क्योंकि हमें किसी एक को चूज करना है विट लाइफ डिस्पारिटी वो भी दोनों का लाइफ अलग है ऐसे केस में करे तो क्या करे वी विल कैलकुलेट वी विल कैलकुलेट अनुवल कापिटल चार्ज बड़ा इंट्रेस्टिंग बात है सिर्फ अनुवल capital चार्ज यह हमें करना पड़ेगा अनुवल कापिटल चार्ज इस वेरी भाइटल कॉंसेट अनुवल कापिटल चार्ज हमें फाइंड आट करना है ठीक है अनुवल कापिटल चार्ज अब यह अनुवल कापिटल चार्ज है क्या ठीक है या फिर कैसे फाइंड आट करेंगे इसको इसको और एक नाम से भी बोलते हैं सिर्फ अनुवल कापिटल चार्ज को के सी सी भी बोला जाता है ठीक है कॉस्ट आफ कापिटल है ना तो कॉस्ट आफ कापिटल चार्ज ऐसे भ ले रहा है उसके हिसाब से भी आपका का हमारा कालकुलेशन हो सकता है सो शॉट में ऐसे बोलते हैं जरके सी equals to kcc equals to present value of all cost present value of all cost net of salvage value net of salvage value मतलब जो सेलवेज है मतलब जो लास्ट में मुझे बेच के मिलेगा उसको को net करना है ठीक है net of salvage value salvage value को हटा के divided by present value annuity factor present value annuity factor के सी कॉमा नंबर ऑफ यह मतलब जिस तरह से हम लोग प्रेज़ेशन करना बार बार सीख रहे हैं उसको फिर से यहां पर यूज करना होगा लेकिन यहां बोलो की जिबी पीडीड भीड पीड़ ओल नेट आप्सालवेज बाल य। ड्रव स्ट नेट अप्साल्वेज वाल डीज़ेशन वाल य। आप्सालवेज़ बाल। बोल समझ माया present value of all cost net of salvage value divided by tbaf comma bracket cost of capital comma number of years यहां तक clear है से सबको पर्मुला कुछ समझ माया सर इसका यूज करना है विकास यह हम लोग क्या calculate करेंगे यह तो के सी सी calculate करेंगे ना सर यह के सी पर कहले करने के लिए कोस्ट कापिटल सब्सक्राइब करना होका हम लोग व्यका सा ब्लांट में चीज जादा है तो चलो सर से प्लांट ए एक को ऐगaris अल्द में करते हैं प्LYॉर्डाइट कारना प्लांट वेरी गुड सर यह स्कॉस्ट एंड प्रिजन वालू एड धरे ट्वल पर संट अब यह समें कितना हो जाएगा जीरो वांड टू त्री ठीक है और कॉस्ट कितना हो जाएगा क्या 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 बोला कॉस्ट पोला है तो अचाहिए काम करना से इसको नेगेटिव दिखा था ना जरूरी नहीं इसको नेगेटिव करने का चला गया इसको नेगेटिव में मत शो करो फिलुशन की तो दूंट यूज नेगेटिव कॉंसेट्ट यहां पर विकलत यह कोई आउट्फलो इंफलो बात से नहीं कर रहे हैं हम लोग कॉस्टिंग के हिसाफ से बोल रहे हैं तो 300 सब्सक्राइब करने के बाद समझ में आ जाएगा सर देखो ना जिरो वान टू-3 कॉस्ट कितना है फर्स्ट यर में आपका मतल स्टार्टिंग में कॉस्ट थीन सोगा फर्स्ट यर में आपका 40 का यूज हो रहा है चलो बढ़िया है है फर्स्ट यर में 40 कि करेंड रोन चलेगा बुलो थीर में कितना कॉस्टी हो हां सर नाइंट लैक का अब यहां पर एक बात है कि थर्डेयर में आपका 90 का यूज कुश तो आप कर रहा हो लेकिन सैल्वेज बहलो कितना है 2020 इसका मतलब अगर आप एर के बाद मेशिन को बेचोगे तो आपको कितना मिल जायगा को 70 इस एक जैकम अगर मेशिन को बेचो के तो मिलेगा で हंग फिरARS का कॉंश्च कितना पड़ा फिर कि बात समझे की नहीं समझे के बाद मेंशिन को बेचो के तो मिलेगा पीस लाग लेकिन तो फिर तर्ड यार में कौस्ट कितना पड़ गया एक्शुल में कि नहीं हट एक था एर के बाद अगर बेचने जाओगे तो एक्षिल में कॉस्ट कितना पड़ जाएगा बेचने होगे तो बीस लग का मिल जाएगा आपको तो जो आमाउंट अपको मिल जाएगा में अमांट व्टा था आपको था यहां तक बात समझ माया तो कि दर ये निंटेगी कॉछ पि luxe tanto अपको बोलो है क्यूंकि की थर्द यार के बाद में में तुद करूंगा सलवेजं़ मेरा और 20 लग में 2 एन में ने कॉस्तिंग बड़ रहे है 90 से 20 को हटा है तो पिर 111 bes a करेगा कि नहीं करेगा जो लोग आज का इंकम टेक्स क्लास किये हो जो लोग आज सुबह इंकम टेक्स क्लास किये हो याद होगा आप को जो लोगों ने इंकम टेक्स क्लास में आज सुबह का इंकम टेक्स में हम लोगों को वह एडवांस मिला था याद है 50,000 का पांच लग का जमीन था अगर आप 50,000 को लेस करके मैं बोला था आपका कॉस्ट कम कर दे रहा है कि याद आ रहा है सर यह सुबह का कैपिटल किन क्लास में भी ऐसा ही कॉंसेट में बात बहा था कि अगर आपको कुछ गेन हो जाता है तो आपका कॉस्ट कम हो जाता है कि यह सर जो लोग का इंकाम टैस में अभी नहीं हो कोई बात नहीं मत बस ऐसे यह याद दिला है कोई-कोई था मुझे पता है इसलिए अज़ा प्रेजेंट बैलू एड़ेट ट्यूल परसेंट कि इसके हिसाब से बोलो सर थी हंड़ेट का प्रेजेंट में करो इसका तो 300 जाएगा इसको तो कुछ नहीं होगा जिरो यह में तो कुछ होने वाला नहीं है यह वान का कुछ करो 40 लग का क्या हो जाएगा बाराइगा 35.71 very good sir 35.71 40 40 lakh 12 percent rate में इतना हो जाता है सर करके बताओ 60 का कितना हो जाएगा 47.83 very good sir एक second रुको मैं दिखा देता है एक बार 12 percent rate है तो 1.12 एक दम आराम से दो बार डिवाइड मारो एक बार एक बार एक बार इक वाल मारो जो भी आएगा इन्टु 40 करो ठीक है 35.71 आ गया सर 40 का और एक कैलकुलेशन करना है 1.12 डिवाइड डिवाइड एक बार एक बार एक वाल दो बार एक वाल इन्टु करना है 60 लाग ना से न्ट वाइड जो फवाइड फॉड़ा एक बार टीन्वाइड बार यह लिए इन्टु कितना करेंगे सत्तर लाग ना सत्तर लाग कर दो 49.82 आगयाने सर फॉटी नाइन पॉइंट एट तो हमारा तीनों आंसर निकल गया सर तीनों आंसर जो चाहिए था पॉटी नाइन पॉट कर लेते हैं हां बोल कितना कितना आ गया रॉष्णी बोल सेवन पॉइंट एट त्री वेरी गुड़ सर और थर्डियर का पॉटी नाइन पॉट एट टू वेरी गुड़ सर हो गया सर प्रिजेंट वैलू टोटल करो सारे के सारे को टोटल करो कोई माइनस मत करना सारे कर सारे की डिशेंट वैलू ओल कोस्था तिक यह ऑप का थोड़ा अली अ तरीका से चल रहा है प्रेजेंट वैलू आपका आपको क्या करना होगा अब आपको PVA very good sir present value annuity factor 12% rate में तीन साल का वालुईजन करो 12% rate में तीन साल का क्या करना है पीवी एफ क्यालकुल करना है बोलो 4.8018 सर्वान 1.12 टेवाइड एक बारिकुल कितन तीन साल के लिए एक बार एक आप दो बार ऑर एक बर हो गया तीन बार ठीक है जितना आया मेमरी रिकल करो नहीं आया मेरा तुछ मेमरी में रहे गया था लग रहा है एक सेकंड रुखो मेमरी को क्लियर कर लेते हैं हाँ चलो सब्सक्राइब हो जाएगा कि वान पॉइंट कि वान टू डिवाइड डिवाइड इक्वल एंप्लास इक्वल हो गया ना सर और दो बार इक्वल हो गया रहे सब्सक्राइब फिर बार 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 दिखाते जा रहा हूं जाए एक बार इक्वल लगाया फिर एंप्लास करो फिर और एक बार इक्वल एंप्लास करो जितना आया इक्वल कर लो में में मेरी 3.401 यह ना नहीं यह 2.401 यह ट्री पॉइंट क्यों आ गया पाल बार जल्दी में हो रहा है क्या है इन सालके लिए है 12 रेट में 1.12 भाइड इवाइड इक्वल एक बार इंप्लस में प्लस इंप्लस ओं प्लस और आ एग सेटब़ गाएट एक सिकेट तष और कि यह मेंबरी प्राउब्लम कर रहे लग रहा है कि मैं डिवाइट एक बार एंप्लस दो बार एंप्लस इन बार एंप्लस को गया ना कि अब हो गया सब 2.4018 ठीक है तोड़ा सांती से करना बढ़ेगा नहीं तो भूल हो जाता है 2.4018 आगे आपका प्रेस्ट फाल्व अन्मिती युद और अब क्या कल्कूलेट करना हैसर अन्वाल क्या कैल्कूलेट करेंगा मुसी विधिटाव द्ल्स ल्हल कैपिटिल चारज जद आनना जोती एंवल चारड्स कैल्कूलेट करोंगे सर फोर थैटी त्रीट्ट्ट पॉस ह प्लांट यह का लाइट एक साल में इस प्लांट में आपका 180 लॉक चार्ज हो जाता है अब सब्सक्राइब यह तो जेना असान हो जाएगा लेकिन उससे पहले था प्लांट भी करना पड़े हां उसे पहले प्लांट करना पड़े असर तभी न समझ में आएगा तो फटाफट प्लांट भी करो न कि कि या सर प्लांट भी हो जाना चीए कि नहीं हो जाना चीए एक लांड बोलो वोशी प्लांट वी एन्युल केपिटल की 176.85 176.85 161 76 ना थोड़ा कुछ गड़बर लग रहा है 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 कि सोड़ा मेशिंग लग रहा है कुछ तो सर ब्लांट वी का डेटा बताऊगे मुझे कोई तो यह सब्सक्राइब पर तीन चीज चाहिए हमें प्रेजन वालू यह चैए और प्रेजन वालू चाहिए थिक्ष्ट यह सकूस्ट गडू तो यह बताईएगा जीरो, वान, टू, त्री, फोर, चार साल का है, चार साल का है ना सर, कॉस्टिंग बताओगे, त्री फिफ्टी, फिर थर्टी, फिफ्टी, एक्टी, हॉंड्रेट, वेरी गूड सर, ओके, अब इसका प्रेजन भालू, अट दरेट कितना परसेंटेज में हैं, 12 परसेंटेज में, ठीक है, अब बोल, 170.57, थैंक यू, सर, थैंक यू, वेरी गूड, 170.57, वेरी गूड, राश्नी, सही किया, एक्टम, बाकी लोग भी बोलो, सर, प्रिया, प्रिती, कितना होगा, 170.59, 170.59, ओके, ठीक आचे, एक्दम, ओके, नो प्रॉबलम, अच्छा, इस 30 का प्रिजन भालो, 26.79, 26.79, वेरी गूड, 50 का, 39.86, ओके, 80 का, 56.94, 56.94, वेरी गूड, और 100 का, 100 तो हवे न, 70 हवे, वेरी गूड, एक्दम, सर, 100 नहीं होगा, 100 को, 100 माइनस, 30 करना पडेगा, 40 के बाद आप सेल कर रहे हो, वेरी गूड, सर, वेरी गूड, 70 लेके करना, ठीक है, यह गलती मत कर देना, 70 लेके करना, क्योंकि 30 में आप बेच दे रहे हो, तो आपका कॉस्ट 40 में 70 हो जाएगा, कितना होगा, फिर गूड, 44.49, ठीक है, टोटल करो, 518.08, 518.08, वेरी गूड, सर, इसको क्या बोलेंगे, प्रेजेंट भालु अफ, अल कॉस्ट, अब क्या कैलकुलेट करेंगे, पीवी एएफ, पीवी एएफ, 12%, 4, 4 साल का पीवी एफ चाहिए, कितना हो जाएगा, 3.0373, 3.0373, चलो मैं भी एक बार ट्राइ कर लेता हूं, फिर से मुझे थोड़ा मिमरी को हटाना पड़ेगा, नहीं तो वही कड़बड कर देता हूं, बार बार, 1.12, डिवाइड, डिवाइड, एक बार एक बार, कितना साल के लिए है, 4 साल, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, हो गया, रिकॉल करो, नहीं आया सर, फिर से मेरा कुछ गड़बड हो गया, क्या कर रहा हूं मैं बार बार, 1.12, डिवाइड, डिवाइड, एक बार, एक बार, एम प्लस, तीन बार, एम प्लस, चार बार, एम प्लस, अब आगे आदेखो सर, 3.03, 73, कुछ तो मेमरी का ही प्रॉब्लम हो रहा है, बार-बार मेरे यहां पर, 3.03, 73, आ गया ना, अब एक अब एनुवाल कापिटल चार्ज कितना हो जाएगा, फाइव हंड्रेड एटीन पॉइंट जिरो एट डिवाइड बाइड बाइड पॉइंट जिरो तरी पॉइंट जिरो तरी प्रॉब्लम नहीं है, आया सबका देखो ना एक बार, आया सबका, सबका आया की नहीं आया, बोल तो सर, भांसे अ हां आया, प्रितं मोल आया की नहीं को आगे अना कॉंसा प्रोजेक लेना चाहिए कांसा प्रोजेक लेना चाहिए लेन ते प्लांट ए रोशनी बता रहा है कि प्लांट चैहिए इस बागी सब का जबाब पुछना चाहता हूं एन्यॉल सोच एक बार विब्ल क्सिट ना आपको एक साल में जादा खड़चा दिलवाया है से मैं वे शोपितऊ स्टाइब मज़ सु जबरा है त्वेट बीं तो प्लांट एलेंगे की प्लांट बी लेंगे इस एकदम सर्थ प्लांट बी शुट बी चुजन क्योंकि प्लांट बी में मेरा खड़्चा कम हुआ है तो आपका जबाब हो जाएगा मैं यहां पर दिखता हूं सर्डिसिशन ठीक है डिसिशन इता अल्टिमेटली फाइनस मेंजर का काम है सर्थ तो डिसिशन सेंस सेंस एसी एसी मतले वैनुल कैपितल चार्ड्ट एक तेंस एसी एस लोवर एक एसी एस लोवर फॉर प्लांट बी एक है प्लांट बी शुडबी एक टेड़ एक है यह रहा डिसिशन आपका सिंसे एसी लोवर फॉर प्लांट भी प्लांट बी शुडबी एक प्लांट बी शुडबी सिलेक्टट हाई कि दोनों तरीका ही प्रेजन बैलू से ही ववा बट थोड़ा अलग तरीका हुआ सर एक कॉस्ट के थुरू से देखा अपने और एक इनपीबी के थुरू देखा आपने यह भी प्रेजेंट वैलू से ही किया पट नॉट एक्जेक्ट इन पीवी पट इस आ गुड क्राइटिरिया यह यह क्राइटिरिया है कि किसमें ख़र्जा कम हो रहा है कि बोलो सर कि सभी को पूछ रहा हूं समझ में आ रहा है ना जो भी हो रहा है यह थोड़ा साले अप डिसकेशन है और विशले लेवल अप डिसकेशन है नॉर्मल एन पीवी का दिसकेशन नहीं कर रहा है हम फोड़ा लेवेल अप डिसकेशन कर रहा है ठीक है अच्छा चलो सर ठोड़ा और आगे बढ़ते हैं के एस 3 समने विठ टैक्सेशं च Duch जब ताक्सेशन में क्या होगा था टाक्सेशन रहता है तो या होता है कि या आपको benefit मिलता है क्योंकि tax tax रहने से ना tax shield generate होता है क्या generate होता है tax shield generate होता है ठीक है मैं आप लोगों को एक area cover करता हूं बाकी चीज आप लोग घर में home work कीजिएगा ध्यान से सुनिए फिर आप बात कीजिएगा ठीक है फेले ध्यान से project लिखिए if tax rate is given if tax rate is given we we got to incorporate depreciation tax shield got to incorporate depreciation tax shield that is DTS depreciation tax shield सर आप लोग समझते हो depreciation tax shield क्या होता है depreciation tax shield क्या होता है आप लोग जानते हो अब लोगों ने शायद भूल गए होगे देखो profit and loss account होता है ना सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब करने के लिए यस और लोगों किये चलो सर मानके चलते हैं कि आपके 20 लग का इनकाम किये और यह साइड आपको क्या है expense side expenses आपने किया कुछ कि बात है अगर आपको डिषूशन मिलता है डेवर के मतलब defects अगर आपका asset है है कि अगर आपका asset है बिशनिस पर तो इसका अपक्रासेशन होगा तो आप क्या करते हो डेश में करते का कि फोबशाण zitten expense को अपने इसक्राइब करते हो की नहीं तो कितना हो जाएगा बारा लाग तो एक कंपनी होने के नाते से फार एक्सेम्पल आप एक कंपनी चलाते है या बिजनस जो भी करते हो मैं मान के चलतों कंपनी आपका तो पंदर लाग में कितना टैक्स दे दोगे सर कि ओर लाग 50,000 बढ़ेगा लेकिन अगर 12 लाग होगा तो कितना टैक्स दोगे लाग 60,000 का टैक्स दिना पड़ेगा तो करीब आलमोस्ट 90,000 के आसपास सेविंग्स है आपका कि क्या जिनेरेट कर रहा है टैक शील्ड कर रहा है कुछ समझ में आया कि टैक्सील्ड का कॉंसेट्ट समझ में आया सर कि डिपरिशिशन क्यों टैक्सील्ड जनेरेट करता है अग्या डाल अधर आपका कुछ खर्चा बचा देगा सरकार का टैक्स अगर आपका डेटेशिशन है इंट्रेस भी करता है अगर लोन है ना लोन का इंट्रेस्ट बचाता है कि अगर बोलो सर बोलो समझ में आ रहा है कि नहीं आश्व तो अगर समझ में आ ही रहा है तो मैंटर को सिंप्लिफाइब करते हैं अभी कि अब बात बड़ा ही सिंपल तरीका से समझ सकते हैं लोग डिप्रिशेशन टाक शिल्ड डाट इस डीटी एस ओके एक एग्जाम्पल ड्रॉग करो और मैंटर को समझ लो रीची प्रीज सम् रीची प्रीची सम् प्रीच निख इस परषब संचें लिख एक टुद टाट ब्रीचाएंट अब इसेशन on on straight line basis straight line समझते हो न सर SLM स्टेट लाइन बेसिस मेथड इस करौंगे ठीक है तो तब हर साल मेन आमोउंट से पास्का क्तेने का थे कर देप्रीशन का मौंट का थे इस एक यह में एक लाग का उसमें टेप्रिशन है तेन परसेंट का थो क्या होगा दो साल में इसे ले मुगा तो एक लाग पर दसजार माइनस करोगे फिर सेकेंड डियर में जो माइनस अमाउंट होगा वो किसकी उपर चार्ज होगा शब बूस्ट वान लाक का मेशिन है मैं ऐसे लेंग कर रहा हूं वान लग के मेशिन है वान लैक में आपका फर्स्ट यार का डिपरिशाइन कितना आज जाएगा नाइन्टी थाउसेन रोप और तेन थाउसेन माइनस आप चल्ए यह मतलब 10 तो 10 पर दसजार ना कि तेन परसिंद थेन थाउजन तो आपने क्या क्या एक लाग पर मेशिन पर दसजार का फर्स्ट यर का डिप्रिशंग लगा दिये तो आपका करेंट वैलुएशन आप यह नाइन थाउजन है लेकिन सेकेंड यह में आपका डेप्रिशिशन क्या होगा कि अगर आप 9000 करोगे तो यह अगर यह 9000 यूज करते हो तो यह डबलो डीबी हो जाएगा लेकिन अगर आप 10,000 यूज करते हो जो में अमाउंट है वह हो जाएगा आपका स्टेट लाइन में भूल गया सर डेप्रेशिशन का क्लास कियो होंगे बच्पन में ओके सर कोई बात नहीं है याद तो आ गया होगा अभी यह लिखने के लिए नहीं था यह समझने के लिए था अंडेस्टेंडिंग पर पस्ता सर यह सब भूलने से नहीं जोगा एकाउंट जहां खतम होता है अनलेसिस वहां हो जान जाहीं अगर बेशिक सब्दूर अकाउंट गडबढ है तो ठीक कर लो सर इनका भी प्रॉल्म ए ऐसर प्रेसिक कोई हां पेड़े करता था अच्छा तो और लुछ फ्यू इस ब्रॉपर्लेंटर मैं अच्हा thou dut the provider समर्म टेकिंट्याइट 30 परसेंट Depreciation on straight-line basis, ठीक है, क्या करना है? Same example, जो पहले वाला कोशिन अम लोगों नहीं करके आ है न, plant का, उसी plant वाला example को ही solve करना है, लेकिन इस बार आपको क्या मिल रहा है? Depreciation मिल रहा है, इस बार आपको क्या मिल रहा है, sir? Depreciation मिल रहा है, solution. कि दिखाता हूं बाकी घर पे करोगे हो जाना चाहिए यह यह परेटिंग कॉस्ट कि यह परेटिंग कॉस्ट अपरेटिंग कॉस्ट इस 1-1-1-2 करके कर लेना टैक्षिल्ड के हिसाब से टैक्स है न ओस टैस ऑपरेटिंग कॉस्ट अज़र डिप्रिशिशन टैक्षिल्ड डिप्रिशिशन टैक्षिल्ड डिटीएस नेट कॉस्ट नेट कॉस्ट और आपको चाहिए प्रेजेंट वैलो एंट डिट अब ट्विल पर्सेंट ठीक है चलो सर थोड़ा सजा दो ओके मैं सजा देता हूं इसको थोड़ा सा बना लो सर वान टू त्री तीन है आपका साल सर आप मुझे बता सकते हो आपका प्रिवियस कोशिंस में से किलांटे कर रहा है ना प्लांटे का कितना फैलुशन था number 40 को फॉट आपक्स को हटा दोगे वान मायनस टी मतलब वान माइनश टैक्स तो चालीस में से अगर थर्टी परसें सदारा कितना टैक्स रिट जबिखा है है ठीक है 28 सेकेंड का बताओ कि अजिकेंड यह का सिस्टी माइनस कि सिक्स्टी का 30 सिक्स्टी का थर्टी परसेंट है ना 42 वेरे गुड सर और थर्ड यर्गा कितना है नाइनटी का है वह अच्छा सेलवेज वैलू है 90 सेलवेज वैलू को मानेंस मत करना किसमें अगर आप सेलवेज को मानेस कर दोगे सेलवेज का लग से कल्कुलेट करना होगा विकाज यहां टैक्स का अलग तो यहां पर आपको 90 किसाब से करना होगा 90 इंटू 30 पर सेंट कितना हो जाता है 27-23 इस पर आप 70 मत कीजिए अच्छा तो डीटीएज कितना हो जाएगा फिर कि डेप्रिशुशन टैक्स इल्ड कितना हो जाएगा कि डेप्रिशुशन बोला है स्टेट लाइन बेसिस में कैसे कलकुलेट करोगे डेप्रिशुशन को कैसे कलकुलेट करोगे कोई दिमाग लगा सकते हो सब्सक्राइब करें के लिए डेप्रिशुशन पारियर बोलो सर मेशिन का पहला फैलो कितना था स्टार्टिंग का प्लांट एका प्लांट एका फर्स्ट जीरो एर में कि ट्रीहंट्रेट जो कोशिन को पढ़ रहे हो ही समझ पाओगे सेल्वेज कितना है कि ट्वेंटी ट्वेंटी डिवाइड वाइड नंबर अवियर कितना है कि ट्रीह कितना हो गया कि 93.33 अब डिप्रेशिशन टैक्षिल कितना होगा यह उन मानिस ट्रीह मानिस ट्रीह वर सिर्व रिव उक्स्टी। प्र्सेंटेट एक स्ट्रीट पर्संट ओफ निइंटी पॉंट थ्री पोईंट थ्रीटी थ्रीव तो इस पार चला गया कि इफ टैशिट इस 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 इभन कॉस्स आप संस एक सिक डिए रिप्रेशन टेट शील्ड पार्टी लिए फेसिकली अचेज़ लिखाना पूल यहां पर अब तोटा से हैड़ तो बेसिकली बेसिकली पोस्टाक्स अपरेटिंग कोस्ट post tax operating cost post tax operating cost net of DTS net of DTS depreciation tax shield equal to DTS equal to operating cost into one minus T okay operating cost into one minus T minus DTS इन्टू one minus T minus DTS इस तरह से करना चाहिए ठीक तो हुआ लेकिन यहां पर क्या करेंगे कि अधिक अधिक थर्टी पसें अब 93.33 कितना हो जाता है ट्वेंटी एट लाक वेरी गुड़ सब्सक्राइब लाक तो यह रहा आपका डिटी एस तो सबका इको इकोल होगा हम लोगों ने जो प्रोफर्मा बनाया था इसमें आप डिटी एट वह ट्वेंटींट फ्वेंटी एट इह 24 कितना होता है इस से जिरो हो जाएगा ना 28 से 28 चला गया नहीं समझे यह इसको इस तरह से लिख सकते हो टू माइनस थ्री कि के अगर पॉइंट कॉलम टू माइनस कॉलम थ्री ठीक है जीरो फॉर्टीन और यह कितना हो जाएगा मधर फॉर्टी नतत्य प्रेंट फॉर्टीन नियुक्ड कितना होगा न होत सिक değ değ 0 का 12 परसेंट में आज ळंब दो जल्डी 10.16 10.16 तैंक यू और 35 का बारा परसेंट में दो सल का थाँसटा जल्दी बोलो 24.91 24.91 थैंक्यू ओके अल्टिमेटली हम लोग कर लिये सर प्रेजिन वैलो तक का तो कितना अमोंट हो जाता है टोटल करो इसको प्लस करो इसको साथ इनिशियल कॉस्ट कितना सब्सक्राइब प्लांट का कितना कॉस्प्राइब वरी गुड़ सर इसको यजवार दो प्रेजेंट वैलू आप से लगे वैलू कितने का है 20 वेलु 20 का है 20 का प्रेजन वेलु कैलकुलेट कर लोगे 20 डिवैड़ेड वाइवाइव वान पॉइंट वान टू फूल तुदी पवाद त्री हां सर बहुती त्वेल परसेंट रेट है बारा परसेंट रेट में तीन साल में 20 वेलु 20 जो मिल देगा आपको विसका आज का वैलु क्यालकुलेट करो 14.24 14.24 वेरी गुड सब वेरी गुड ठीक है तीनों अमांट को टोटल गरो मतब इसके साथ इसको प्लस और सालवेज अमांट को माइनस प्रियंड़ के साथ थर्टी सिक्स प्लस होगा और सालवेज वालु माइनस होगा तो इसका प्रिजेंट वालु यह सारे प्रिजेंट वालु कर लेना चाहिए 20 लक जो आपको साल बात लेकिन इसको अगर आज के डेडिमें गरोंगे तो उसका वालु इतना होता है सर नहीं समझाए यह यह दो मैंने दिखा तो वान पॉइंट वान टू फोल्टू थी पवाद थी जैसे कर रहे हैं अब इतना तरसे वान पॉइंट वान टू डिवाइड डिवाइड एक बार दो बार तीन बार इंटू 20 इतना पॉइंट थी पॉइंट तू फोर आया अच बोलो सर नेट कितना हो रहा है रीजी वान पॉइंट थी पॉइंट थी फॉइंट थी वेरी गुड सर इसको बोलेंगे क्या प्रेजन वैलू ओफ प्रेजन वालू आफ ओल कॉस्ट थी इसलिए तब उहां पर टुइंट को हम लोगों ने माइनस नहीं किया था क्योंकि मुझे प्रेजन भालू भी इसका भी क्यालकुलेट करना है यह और थोड़ा क्या हो रहा है और थोड़ा स्पेसिफिक लेबल में क्या चल रहा है अच जीचार्ज बताओ सर पीवी एफ कैलकूलेट करो भी पीवी एफ 12 पर्सेंट में तीन साल का कितना होता है जैंट 2.018 यह हम लोग पहले भी केल्कुलेट करके रखे ते तो एनुवल कैपिट्व चार्ट कितना हो जाएगा कि 321.3 divided by 2.401 कितना हो जाथा कि 133.99 133.99 लाइक कि समझे है जब टैक्स रहेगा डेप्रिशेशन रहेगा तो आपको इस मेथेड में साल्व करना होगा ठीक है यह लेवल है से लेवल कोश्चिन का लेवल है एक दम लेवल आप कोश्चिन है अगर आप ऐसे कोश्चिन समझ जाते हो तो कोई भी कोश्चिन समझ जाओगे कोई प्रॉब्ल नहीं है सर यह सब कैपिटल बजेटिंग का थोड़ा लेवल आप है लेकिन आपके सामने इस तरह का बड़ा कोश्चिन आए आप कभी भी घबराओगे नहीं विकॉस आप लेव लोग प्रोजेक्ट भी कर सकते हो तो टो प्लांट भी होम वाक है तो प्लांट भी आप लोग ही डवलो में कीजिए गा ठीक है और फिर मुझे बताएं कि कौन सा प्रोजेक्ट चूज करना चाहिए अगर यह समझ गए तो मैं आप लोगों को और भी कुछ कोश्यंस घर के लिए देता हूं आप लोग फ्लीज घर में उसको सॉल्फ कीजिएगा यह स्पेशल डिसेशन सिचूशन में और भी कुछ इंट्रेस्टिंग कोश्यन है जो मुझे आपको कल करवाना पड़ेगा ठीक है रिप्लेस्मेंट में बड़ा ही एनलेटिकल कुछ एरिया है अगर आप लोग एक बार सीख जाओगे और फिर प्रैक्टिस में रहोगे तो बहुत फायदे में रहोगे ठीक है सर आज तुम्हें इतना ही रखता हूं कुछ हुमा कोशिंस में आप लोगों कुछ शेयर करता हूं आप लोग घर में ट्राइब कीजिए और कल स्पेशल डिसीशन में हमें कुछ और भी बताना है उसको बता के फिर कैपिटल मजेटिंग होगा ठीक है उसके बाद हम लोग निव चैप्टर अब दूसरा को स्टार्ट करेंगे लिए कैसर चलो सर्फिर बाई फिर सबको टाटा राक्षी लोड़ा बाई सबको टाटा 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 बाई सब्सक्षा बाई, बाई माई सब्सक्षा बाई सर्फा बाई